हे नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। मेरा नाम है Chandrika Prasad. इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं दोस्तों मुगल साम्राज्य के 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। टॉपिक है जहांगीर। इन्हीं 20 प्रश्नों के साथ दोस्तों जहांगीर से संबंधित सारे महत्वपूर्ण तथ्यों की जानकारी आपको मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, जहांगीर के बचपन का नाम क्या था? ऑप्शन है A Farid, B Salim, C Khurram और डी मुअज्जम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B Salim. Note, Jahangir के बचपन का नाम सलीम था। इसका जन्म 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर में फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती की कुटिया में हुआ था। इसके पिता का नाम अकबर और माता का नाम मरियम उज्जमानी यानी कि जोधाबाई था। अकबर प्यार से इसको शेखू बाबा कहता था। जहांगीर का अर्थ विश्व विजेता होता है। इसको याद रखिएगा, एक बार परीक्षा में पूछा गया था कि जहांगीर का अर्थ क्या होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो, जहांगीर के गुरु कौन थे? ऑप्शन है A Mirza Ghiyas Beg, B Abdul Rahim Khan Khana, C Mohammad Hussain और डी हकीम हुकाम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B Abdul Rahim Khan Khana. Question number तीन, जगत गोसाई किसकी पत्नी थी? ऑप्शन है A Humayun, B Akbar, C Jahangir और डी औरंगजेब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number C Jahangir. Note, Jagat Gosai Jahangir की दूसरी पत्नी थी। तेरह फरवरी पंद्रह सौ पचासी में सलीम का प्रथम विवाह आमेर के राजा भगवान दास की पुत्री मानबाई से हुआ था। जहांगीर के ज़्यादा शराब पीने से दुखी होकर इसने आत्महत्या कर ली थी। कुछ साल बाद राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई यानी कि जोधाबाई से जहांगीर की शादी हुई। शाहजहां इन्हीं का पुत्र था। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
क्वेश्चन नंबर चार, जहांगीर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? ऑप्शन है ए दिल्ली में, बी आगरा में, सी दक्कन में और डी कन्नौज में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आगरा में। नोट, जहांगीर का राज्याभिषेक 1605 में आगरा के किले में हुआ था। उसने नूरुद्दीन मुहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि धारण की। जहांगीर ने अपने पक्ष के सरदारों को उच्च पद प्रदान किया, जिसमें अबुल फजल का हत्यारा वीर सिंह बुंदेला भी था, तो इसको याद रखिएगा। अकबर की परंपरा को स्थापित रखते हुए जहांगीर ने अपना शासन उदारता से आरंभ किया और गद्दी पर बैठते ही विभिन्न लोक हितकारी आदेश दिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच, जहांगीर को सर्वप्रथम किसके विद्रोह का सामना करना पड़ा था? ऑप्शन है ए खुसरो, बी जहांदार, सी परवेज और डी खुर्रम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number A Khusro. Note, Jahangir के पांच बेटे थे। नंबर एक खुसरो, नंबर दो खुर्रम, नंबर तीन शहरयार, नंबर चार जहांदार और नंबर पाँच परवेज मिर्जा। जहांगीर के सबसे बड़े पुत्र खुसरो ने जहांगीर के गद्दी पर बैठने के शीघ्र बाद ही विद्रोह कर दिया। खुसरो को शरण देने के आरोप में गुरु अर्जुन देव को मृत्युदंड दिया गया। खुसरो को अंधा करवा दिया गया। बाद में शाहजहां ने उसकी हत्या करवा दी। तो इसको भी याद रखिएगा, पूछा जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः, जहांगीर के समय में मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? ऑप्शन है A Paul Canning, B captain Hawkins, C William Edward और डी राल्फ फिंच। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B captain Hawkins. Note, captain Hawkins दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रतिनिधि था। जहांगीर से भारत में व्यापार करने का फरमान प्राप्त करने के लिए आया था। जहांगीर ने उसे इंग्लिश खां की उपाधि प्रदान की, उसकी शादी भी कराई और व्यापार करने की इजाज़त दे दी थी। तो इसको याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर सात, जहांगीर के दरबार में आने वाले दूसरे शिष्टमंडल का नेतृत्वकर्ता कौन था? ऑप्शन है A John Hawkins, B William Todd, C Thomas Roe और डी वाल्टर रेले। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number C Thomas Roe. Note, Thomas Roe Britain के राजा जेम्स प्रथम का दूत था। यह 1615 में सूरत पहुंचा। जनवरी 1616 में अजमेर में जहांगीर के दरबार में उपस्थित हुआ था, तो इसको याद रखिएगा। पीटर मुंडी ब्रिटेन का यात्री था। यह भी शाहजहां के शासनकाल में आया था, तो इसको भी याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत में तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में आरंभ की गई? ऑप्शन है A Jahangir, B Akbar, C Shahjahan और डी औरंगजेब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जहांगीर। भारत में तंबाकू की खेती जहांगीर के शासनकाल में शुरू की गई। तंबाकू को पुर्तगालियों ने भारत में लाया था, तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर नौ, नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? ऑप्शन है A Razia Sultana, B Mehrunnisa, C Hazrat और डी रोशन आरा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B Mehrunnisa. Question number दस, निम्नलिखित मुगल बादशाहों में किसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी? निम्नलिखित मुगल बादशाहों में किसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी? ऑप्शन है A Babur, B Akbar, C Jahangir और डी औरंगजेब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी जहांगीर। बढ़ते हैं आगे। नोट, जहांगीर एक उच्च कोटि का लेखक तथा समालोचक था। उसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी और उसका नाम तुजुक ए जहांगीरी रखा। इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मराठों को उमरा वर्ग में सम्मिलित करने वाला प्रथम मुगल सम्राट कौन था? ऑप्शन है A Jahangir, B Akbar, C Shahjahan और डी औरंगजेब।
तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जहांगीर। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर बारह, मुगलों एवं मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासक के शासनकाल में हस्ताक्षरित हुई थी? ऑप्शन है A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan और डी इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B Jahangir. Note, 1615 में राणा अमर सिंह तथा मुगल बादशाह जहांगीर के मध्य चित्तौड़ की संधि हुई। इसमें राणा अमर सिंह ने मुगल बादशाह की अधीनता स्वीकार कर ली तथा बादशाह जहांगीर ने राणा अमर सिंह को चित्तौड़ समेत समस्त भूभाग वापस कर दिए जो अकबर के समय में मुगल आधिपत्य में था। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह, चित्रकारी किसके शासनकाल के दौरान अपने उच्चतम स्तर पर पहुंची? ऑप्शन है A Akbar, B Aurangzeb, C Jahangir और डी शाहजहां। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number C Jahangir. Note, Mughal चित्रकला जहांगीर के शासनकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच गई। जहांगीर के समय में सर्वोत्कृष्ट चित्रकार उस्ताद मंसूर और अबुल हसन थे। मंसूर है, इसको याद रखिएगा, मंसूर और अबुल हसन। शाहजहां ने उस्ताद मंसूर को नादिर उल अस्त्र और अबुल हसन को नादिर उल जामा की उपाधि प्रदान की थी, तो इसको भी याद रखिएगा। उस्ताद मंसूर प्रसिद्ध पक्षी विशेषज्ञ चित्रकार था, जबकि अबुल हसन को व्यक्त चित्र में महारत हासिल थी। इसको भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन मुगल चित्रकला की विशेषता नहीं है? ऑप्शन है ए दरबारी तथा सांस्कृतिक दृश्य, बी धार्मिक दृश्य, सी युद्ध का दृश्य और डी पौराणिक कथाएं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी धार्मिक दृश्य। धार्मिक दृश्य मुगल चित्रकला की विशेषता नहीं है। बढ़ते हैं आगे।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दो अस्पा एवं सिंह अस्पा प्रथा किसने शुरू की थी? ऑप्शन है A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan और डी औरंगजेब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B Jahangir. Note, दो अस्पा एवं सिंह अस्पा पदोन्नति के बिना मनसबदारों को अधिक सेना रखने की प्रथा थी। इसको याद रखिएगा, बिना प्रमोशन के ही आप अधिक से अधिक सेना रखिए। ये थी दो अस्पा और सिंह अस्पा की प्रथा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सोलह, किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? ऑप्शन है ए बाबर और हुमायूं, बी हुमायूं और जहांगीर, सी बाबर और औरंगजेब और डी बाबर और जहांगीर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बाबर और जहांगीर। नोट, मुगल बादशाह बाबर एवं जहांगीर के मकबरे भारत में नहीं हैं। बाबर को काबुल यानी कि अफगानिस्तान में और जहांगीर को लाहौर यानी कि पाकिस्तान में दफनाया गया है। इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह, एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? ऑप्शन है A Akbar, B Jahangir, C Noorjahan और डी शाहजहां। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number C Noorjahan. Note, Itmaduddaula का मकबरा आगरा में नूरजहां ने अपने पिता मिर्जा गियास बेग की याद में बनवाया था। नूरजहां जहांगीर की तीसरी पत्नी थी। इसको भी याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, नूरजहां गुट में कौन शामिल नहीं था? नूरजहां गुट में कौन शामिल नहीं था? ऑप्शन है A Khurram, B Itmaduddaula, C Asmat Begum और डी जहांगीर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number D Jahangir. Note, Noorjahan का वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था। इसकी शादी पहले अली कुली खां अर्थात शेर अफगान से कर दी गई थी, लेकिन शेर अफगान की मृत्यु हो गई। इसके बाद नूरजहां की शादी जहांगीर से हो गई।
नूरजहां का शासन सत्ता पर अधिक प्रभाव रहता था। आदेशों पर जहांगीर के साथ उसके भी हस्ताक्षर होते थे और सिक्कों पर जहांगीर के साथ उसका भी नाम छपता था। इतना प्रभाव था। नूरजहां ने अपना एक गुट बना रखा था जिसमें वह, उसकी माता असमत बेगम, पिता एतमादुद्दौला, भाई आसफ खां और खुर्रम शामिल थे। बाद में खुर्रम इस गुट से अलग हो गया था। इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। महावत खां। महावत खां दोस्तों जहांगीर के शासनकाल का सर्वाधिक विख्यात और प्रभावशाली मुगल सेनापति था। नूरजहां इसके महत्वाकांक्षा से आशंकित रहती थी। महावत खां नूरजहां के प्रभाव को पसंद नहीं करता था, इसलिए उसने 1626 में विद्रोह कर दिया था। महावत खां का विद्रोह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा क्यों हुआ था। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर 19, गुलाब से इत्र निकालने की शुरुआत किसने की थी? गुलाब से इत्र निकालने की शुरुआत किसने की थी? ऑप्शन है A Noor Jahan, B Asmat Begum, C Jagat Gosai और डी रोशन आरा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B Asmat Begum. Asmat Begum Noorjahan की माता जी थी। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर 20, न्याय के लिए बादशाह से फरियाद करने का अधिकार किसने प्रदान किया? ऑप्शन है ए अकबर और जहांगीर, बी अकबर और शाहजहां, सी शाहजहां और औरंगजेब और डी जहांगीर और शाहजहां। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जहांगीर और शाहजहां। जहांगीर और शाहजहां ने दोस्तों न्याय के लिए बादशाह से फरियाद करने का अधिकार जनता को दिया था।